हाई दोस्तो मैं माधुरी और औरिजिनल फूड रेसिपी बाए माधुरी में आपका बहुत-बहुत स्वागत है और आज मैं बनाना बताऊंगे आप लोगों को कि खट्टी मीठी चट्नी मात्र पांच मिनिट में किस तरह बनाते हैं आई ये बनाते हैं खट्टी मीठी चट जो अंचोर है और पहले में यहमझ Supa ढोंगी यहां दिया है कि इसमें पानी डाल दूंगी कोड़ा सा कि अब्र भी इस तरह से हैं कि यह जोटा लेना है यहाद कि मैंने लास पानी लिया था तो यह पूरा पानी नाल देना है प्राई फ्राण अंचर में यह देखिए इस तरह से हमें इसे मिला लेना है और इसमें मैं यह चीज़ें एड़ करूंगी यह देखिए यह मैंने काला नमख डाल दिया है जरा सा और यह देखिए थोड़ी सी यह देखिए लाल मिर्ची डाल दी है और यह थोड़ी सी धनिया पाउडर है आधी चम्मच यह डाल दूँगी दिखिए यह मैंने पीस कर रखा था यह सुआप और जीरा है जो मैंने पहले सेंक लिया था और अब मैं इसमें डाल उघी एक और दो दो चम्मच कि मैंने जीरा पॉस्टों पाउडर डाल दिया है और अब इसमें वाइट नमक डालूंगी यह देखिए थोड़ा सा वाइट नमक डालेंगे तो यह देखिए आधा चम्मच काला था वो आधा चम्मच यह वाइट नमक हो गया है और अब मैं इसमें चीनी एड़ करूंगी त यह देखिए जितना मैंने यह लिया था ना अम चुल लिया था इतनी चीनी एड कर रहे हूं आप चाहें तो गुरी भी डाल सकते हैं आपको जो ठीक लेगे आप बो डालें और इसे अच्छे से मिलाएं तो इसमें थोड़ी सक्कर और डालेंगे क्योंकि सक्कर का खटी मीठी आपको तो यक्री गड़ी हेना तो खटाई ज्यादा हो जाएगी देखिए यह मैंने लगभाग 200 ग्राम से जजादा रावार्त चीनी डाल दी है इसमें यसार था सामन डाल दिया है अब मैंस में ठोडा सा कलरेट करूंगी तो यह देखिए जरा सा कलर यह देखिए इतना स पर यह देखिए, गैस पर हमें दिलपुल हाई फ्लेम पर इसे चुराना है, यह देखिए, हाई फ्लेम पर हमें से चुराएंगे, तर ऐसे मिलाएंगे और चुराएंगे, थोड़ा सा पानी और डाल लीते हैं इसमें, यह देखिए, मैंने एक गलास पानी लिया था, थोड़ा सा ओर डाल दिया, यह देखिए, लगबर देड़ गलास पानी डाल दिया मैंने, डाइस ग्राम चुर की, मैं यह खट्टी मीठी चटनी बना रहें, बस इस तरह ऐसे से हाई फ्लेम पर हमें चुरा लेना है, देखिए, जटपट बनाने के लिए, अगर आप इस ट्रिक का इस्तमाल करेंगे, यह मेरी वीडियो अच्छे से देखेंगे, एंड तक तो आपको पता चलेगा, कि बगएर अमचोर खुलाएं भी, वो बगएर अमचोर तीसें भी, आप जटपट से दस मिनट में चटनी कै से स्यार करते हैं, तो इसे थोड़ा पकने देंगे, इसके बार में बताती हूँ आपको कि चटनी कैसी बनी है, हेलो दोस्तों, यह देखिए, पांच मिनट हो चुके हैं, और यह देखिए, कितना बढ़िया ट्रेक्चर आया है, यह देखिए, खट्टी मीठी चटनी, यह कितनी बढ़िया लग रही है न, और कलर भी दो कितना अच्छा आया है, और यह देखिए, जितनी गाड़ी चाहिए है, उतनी गाड़ी है, अभी ठंडा होने के बाद और भी अच्छी हो जाएगी, तो चलिए, गैस बंदे कर देते हैं, और ठंडा होने देते हैं, ठंडा ह कि अगर वे देखिया है दो यह सब्सक्राव में टरा टेस्ट मिसावड़ी यह मंद के लिए अगर यह मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देना और तरह तरह की वीडियो देखने के लिए रेसिपी देखने के लिए फोलो करना मुझे लाइक कर देना और कमेंड करके बताना के कैसी बनी है तो चलिए मैं सर्व करके दिखाती हो Hello दोस्तों यह देखिए यह थोड़ा ठंडा होने के बाद यह देखिए कितनी बढ़ीया हो गई है चटनी यह देखिए आप कितनी बढ़ीया लग रही है और अगर आपको यह ड्राइट डालने हो तो आप डाल सकते हैं और मैं यह डाल रही हूं थोड़ा अच्छा टैस्ट आजाता है और देखने में भी और साथ में भी बहुत यह अच्छी लगती है तो मैं यह डाल दे रही हूं यह देखिए उन्हें थोड़े से ड्राइफ फ्लूट्स डाल दिये हैं यह देखिए अब और भी अच्छी लग रही है चटनी अब मैं सर्व करूंगी और बताऊंग अमजर प्लाइ यह देखिए आप देख सकते हैं यह देखिए कितने अच्छी लग रही है कितने बढ़िया वनी है यह देखिए आप जितने गाड़ी हमें चाहिए पड़ती है किसी भी चीज पर डालने के लिए चाहिए वो दही भल्ले हो और या फिर चाट हो तो उसके ल चटनी तैयार है, यह देखिए, है ना बढ़िये, तो कितने जल्ली से बन गई है, आपने 10 मिनिट में, 10 मिनिट से भी कम टाइम में, चटनी बना कर तैयार किया, ना ही कोई तैयारी, ना कुछ, और यह देखिए, खट्टी मेठी चटनी तैयार, तो प्लीज आपको, अगर यह मेरी रेस्पी, मेरा वीडियो पसंद आया हो, तो प्लीज मेरी चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, और बिल आइकन दवाना मत भूलेगा, और प्लीज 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 सब्सक्राइब तो चैनल, और मेरी वीडियो देख किये हुए आप कैसे चटनी दयार कर सकते हैं वो भी बगेर मिली के तो प्लीज बताईएगा ओके बाई बाई फिर मिलते हैं